नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा में विधानसभा की तारीखों का चुनाव आयोग 18 जनवरी को ऐलान करेगा। बता दें कि बुधवार को दोपहर में चुनाव आयोग प्रेस कॉन्फ्रेंस में कार्यक्रम की घोषणा करेगा। गौरतलब है कि तीनों राज्यों नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा की विधानसभाओं का पाँच साल का कार्यकाल 12 मार्च, 15 मार्च और 22 मार्च को पूरा हो रहा है और उस अवधि से पहले नई विधानसभाओं का गठन किया जाना है। बता दें कि इससे पहले चुनाव आयोग की एक टीम ने चुनाव तैयारियों की समीक्षा करने के लिए राज्यों का दौरा किया था और सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के अलावा राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठकें की थी। साथ ही चुनाव अधिकारियों से मुलाकात की थी। साथ ही सुरक्षा के इंतजामों के मद्देनजर पुलिस प्रमुखों के साथ सुरक्षा व्यवस्था पर अलग से बैठक भी की थी। इसके अलावा पोल पैनल टीम ने स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ भी बैठक की थी। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने जानकारी देते हुए बताया था कि चुनाव आयोग ने मतदाताओं को लोकतंत्र के त्योहार में शामिल होने के लिए सभी इंतजाम किए हैं। चुनाव को निष्पक्ष कराने के लिए आयोग ने सी विजिल ऐप भी जारी किया है। अगर मतदाता को किसी तरह की धमकी दी जाती है तो वो ऐप के जरिए चुनाव अधिकारियों को सूचना दे सकता है। पंजाब में congress को बड़ा राजनीतिक झटका लगा है। पंजाब congress के वरिष्ठ नेता रहे पूर्व मंत्री मनप्रीत सिंह बादल ने बुधवार को congress का हाथ छोड़ bjp का दामन थाम लिया। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और bjp राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग ने बादल को पार्टी मुख्यालय में bjp की सदस्यता दिलाई। congress छोड़ने की वजह बताते हुए मनप्रीत बादल ने कहा कि ऐसी पार्टी में काम कैसे किया जा सकता है जहां नेता आपस में ही लड़ते रहते हैं। उन्होंने कहा कि congress कई धड़ों में बटी हुई पार्टी है, जहां हर धड़े के नेताओं के बीच पद बांट दिया जाता है और वो आपस में लड़ते रहते हैं।
मुश्किल ये थी कि how can you operate in a party which is at war with itself. अपने साथ ही जंग है, धड़े बने हुए हैं, जो चार पांच धड़े होते हैं, एक को लीडर ऑफ ऑपोजिशन बना देते हैं, एक leader of you know legislator party बन जाता है, एक लीडर ऑफ कैंपेन पार्टी, एक दूसरे को साथ लड़ाई का you know वहां हर, हर मतलब पंजाब में नहीं, हर congress के हर स्टेट में यही हाल है। हम, हम सियासत करते हैं मुल्क के लिए, कोई कुछ ना कुछ you know अपनी कौम के लिए करेंगे, नो इस, इस, इस धरती माँ का कर्ज देना है, हम कोई धड़ों की सियासत थोड़ी करेंगे। तो ये, ये, इस, ये वजह है कि congress जो है छोड़ने की नौबत पड़ी।
पीयूष गोयल ने मनप्रीत बादल का bjp में स्वागत करते हुए कहा कि उनके जैसे अनुभवी और सरल स्वभाव के नेता के पार्टी में आने से पंजाब के साथ-साथ पूरे देश में bjp निश्चित तौर पर मजबूत होगी और सिखों के साथ bjp का अटूट और आत्मीयता का रिश्ता और ज्यादा मजबूत होगा।
जो modi जी का आउटरीच रहा है और जिस प्रकार से आत्मीयता का संबंध रहा है सिख समाज से, उसमें आपके आने से माननीय मनप्रीत सिंह बादल जी, मैं समझता हूं और नजदीकी आएगी अ, सब पंजाब में और देश भर और दुनिया भर के सिखों के बीच में, हमारे बीच में। और मेरा मानना है कि आपके आने से आज भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा एक अ, पंजाब में भी और देश की राजनीति में आगे बढ़ने के लिए अ, एक बहुत स्वर्णिम दिन मैं इस आज को मानता हूं।
दिल्ली एनसीआर समेत पूरा उत्तर भारत कड़ाके की ठंड के आगोश में है। दिल्ली में ठंड के साथ साथ कोहरा और प्रदूषण भी लोगों के लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं। दिल्ली में लोग ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली के सफदरजंग में न्यूनतम तापमान दो दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। इसके अलावा दिल्ली के लोधी रोड इलाके में न्यूनतम तापमान दो दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से पश्चिम के हिमालय क्षेत्रों में 21 जनवरी की सुबह से 25 जनवरी के बीच पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय रहेगा। इसकी वजह से 23 और 24 जनवरी को दिल्ली में बारिश का अनुमान है। दिल्ली के अलावा जम्मू, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में भी बारिश हो सकती है। साथ ही 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलने वाली ठंडी हवाएँ भी लोगों की परेशानियाँ बढ़ा सकती हैं। वहीं कोहरे के कारण सबसे ज़्यादा परेशानी यात्रियों को झेलनी पड़ रही है। भारतीय रेलवे ने बताया कि कोहरे के कारण उत्तर रेलवे क्षेत्र में छह ट्रेनें देरी से चल रही हैं। वहीं दिल्ली में प्रदूषण भी लोगों के लिए मुसीबत बना हुआ है। दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ख़राब श्रेणी में पहुँच गया है। दिल्ली में ओवरऑल ए क्यू आई तीन सौ सोलह दर्ज किया गया है, जो बहुत ख़राब श्रेणी में आता है। वहीं दिल्ली के पूसा इलाके में ए क्यू आई तीन सौ अट्ठारह, जबकि आर्यनगर में दो सौ तिहत्तर और लोधी रोड का ए क्यू आई दो सौ पैंतालीस दर्ज किया गया है। आने वाले दिनों में बारिश के बाद प्रदूषण से राहत मिलने की उम्मीद जताई जा रही है।
केंद्रीय चुनाव आयोग ने साल 2023 में होने वाले पूर्वोत्तर के तीन राज्यों नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। त्रिपुरा की 60 विधानसभा सीटों के लिए एक चरण में 16 फरवरी को मतदान होगा। इसके लिए नामांकन भरने की अंतिम तारीख 30 जनवरी रखी गई है। वहीं मतों की गिनती 2 मार्च को की जाएगी। वहीं नागालैंड और मेघालय में भी एक ही चरण में 60-60 विधानसभा सीटों के लिए 27 फरवरी को मतदान किया जाएगा। इसके लिए नामांकन भरने की अंतिम तारीख 7 फरवरी रखी गई है। वहीं दोनों राज्यों में मतों की गिनती 2 मार्च को की जाएगी। चुनाव कार्यक्रम की घोषणा के साथ ही राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए आदर्श आचार संहिता भी आज से लागू हो जाएगी।
Would have it on 31st January, and thereafter both of them have the poll together. The date of poll would be February 16th in case of Tripura and February 27th. So we are finishing uh, all the polling in the February 27, February, within February itself. This is to take into account, to, this is taken into account that the examinations schedules are also taken into account and that children are not really disturbed by this to the extent possible.
Congress की भारत जोड़ो यात्रा अपना पंजाब पड़ाव पूरा करने के बाद देवभूमि हिमाचल में प्रवेश कर चुकी है। बता दें कि पंजाब में भारत जोड़ो यात्रा छह दिन रही। बुधवार सुबह राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा पंजाब के पड़ोसी राज्य हिमाचल प्रदेश में पहुँची। कांगड़ा ज़िले के इंदौर के मेलवा के रास्ते यात्रा ने एंट्री ली। यात्रा के हिमाचल पहुँचने पर सूबे के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू और राज्य पार्टी अध्यक्ष प्रतिभा सिंह सहित पार्टी के अन्य नेताओं ने राज्य में दिन भर चलने वाले मार्च का स्वागत किया। पहाड़ी राज्य के सीमावर्ती गाँव घटोटा में झंडा सौंपने का समारोह आयोजित किया गया। राज्य में प्रवेश करने पर राहुल गांधी ने कहा कि आपने कहा था कि यात्रा हिमाचल प्रदेश से होकर गुजरनी चाहिए, हमने पूरा रास्ता बदल दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि bjp ये तो नहीं कहेगी कि कोई चुनाव हारेंगे, लेकिन bjp को ज़बरदस्त चोट लगेगी।
bjp ये तो नहीं कहेगी कि हम सब चुनाव हारेंगे, उनको तो यही कहना है कि हम सब चुनाव जीतेंगे, उनकी तो और कोई चॉइस नहीं है। बट जो देश में माहौल तैयार हो रहा है, जो खास तौर से जो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस है, जो अनएम्प्लॉयमेंट है, जो प्राइस राइज है, उससे bjp को जबरदस्त चोट लगेगी। That is abundantly clear. और मैं मतलब निकला हूं, सड़क पे चलकर निकला हूं, मध्य प्रदेश से मैं निकला हूं, बाकी स्टेट से, कर्नाटक से, ये तो क्लियर है कि bjp के खिलाफ काफी गुस्सा है।
हैदराबाद के एक निजी कॉलेज में एक साथी छात्र के साथ कथित तौर पर मारपीट करने के आरोप में तेलंगाना bjp प्रमुख बंदी संजय कुमार के बेटे के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। मारपीट का वीडियो वायरल होने के बाद महिंद्रा विश्वविद्यालय द्वारा दायर एक शिकायत के आधार पर संजय कुमार के बेटे बंदी भगीरथ साई के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि आरोपी और पीड़ित दोनों छात्र महिंद्रा विश्वविद्यालय में ही पढ़ते हैं। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह भगीरथ कॉलेज परिसर में श्रीराम को बार बार थप्पड़ मारता दिख रहा है। एक अन्य दोस्त भी छात्र के साथ मारपीट करता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरे वीडियो में भगीरथ और लगभग पाँच से छह अन्य छात्रों के श्रीराम को उसके छात्रावास के कमरे में गाली और पिटाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। भगीरथ अपने दोस्तों के साथ घिरे हुए हैं। श्रीराम के चेहरे पर मुक्का मारते हुए नजर आ रहे हैं। बाद में अन्य लोगों ने भी छात्र के साथ मारपीट की। सूत्रों के मुताबिक भगीरथ साई ने दावा किया है कि श्रीराम ने उसके सहपाठी की बहन के साथ दुर्व्यवहार किया था।
देर शाम बंदी संजय कुमार के कार्यालय ने एक वीडियो भी जारी किया है, जिसमें श्रीराम कबूल करते नजर आ रहे हैं कि उन्होंने लड़की के साथ गलत व्यवहार किया था, इसलिए उन्हें भगीरथ और कुछ अन्य छात्रों ने पीटा था। श्रीराम ने दावा किया है कि यह घटना करीब दो महीने पहले हुई थी और उसके बाद उन्होंने समझौता कर लिया था।
उत्तर प्रदेश की राजधानी और तहजीब की नगरी लखनऊ में चलती स्कूटी पर रोमांस करने वाले कपल को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। हजरतगंज पुलिस के मुताबिक युवती नाबालिग है। इन पर पब्लिक प्लेस पर अश्लीलता फैलाने समेत अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज करा दिया गया है। दरअसल मंगलवार को लखनऊ से एक वीडियो सोशल media पर तेजी से वायरल हो रहा था। वीडियो में लड़का स्कूटी चलाता दिख रहा है। लड़की युवक की गोद में बैठकर उसे बाहों में भरकर गले लगाते हुए किस करती नजर आ रही है। लखनऊ सेंट्रल जोन की डीसीपी अपर्णा रजत कौशिक ने मंगलवार शाम को बताया कि बुधवार सुबह तक आरोपी लड़के को गिरफ्तार कर लिया गया। लखनऊ पुलिस का कहना है कि वीडियो के आधार पर हजरतगंज थाने में मुकदमा लिखा गया। आरोपी विक्की को गिरफ्तार कर लिया गया है और स्कूटी को सीज कर दिया है। इंटरनेट सेंसेशन उर्फी जावेद ने एक बार फिर अपने बोल्ड अवतार से फैंस का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। इस बार उर्फी जावेद ने हद पार कर दी। उर्फी जावेद अपनी लंबी चोटी से बॉडी को ढकती नजर आई। इस बीच उर्फी को काफी ट्रोलिंग का भी सामना करना पड़ा। इसी के साथ उर्फी ने कैप्शन में लिखा, I like what I see. Urfi का ये वीडियो सोशल media पर तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में उर्फी ने अपनी चोटी से ब्रेस्ट पार्ट को ढका हुआ है। एक्ट्रेस बिल्कुल ही टॉपलेस है। वहीं इसी के साथ उर्फी ने ब्लैक हील्स पहनी हुई है। हमेशा से ही उर्फी जावेद अपने कपड़ों को लेकर सुर्खियां बटोरती हैं। इनके फैशन सेंस की वजह से हमेशा ट्रोलर्स का सामना करती भी हैं। बता दें, दो घंटे में इस वीडियो को सत्तर हजार से ज्यादा लाइक्स मिल चुके हैं, जिसमें यूजर्स बहुत कुछ कहते नजर आए। तारीफ में एक यूजर ने लिखा, यार कुछ भी पहन लेती है, लेकिन मानना पड़ेगा इसका कॉन्फिडेंस कभी भी लूज होते हुए नहीं देखा, वाह। इसी के साथ एक और यूजर ने लिखा, एक थी डायन। उर्फी को जितना पसंद किया जाता है उतना ही उन्हें ट्रोल भी किया जाता है, लेकिन उर्फी कभी नहीं रुकती। उन्हें जो करना होता है वो हमेशा करके ही रहती है।
Bell icon. Never miss an update.